कि मैं अंशमन कि शार्दा सिनाजी का बेटा अभी मैं उनके साथ हूँ यहां इंस आयर्स एच में और वो इस वक्त आई सिउ में एड्मिट है और कुछ बातें हर जगर पहली हुई है सबको पता ही है क्या हो रहा है पर कुछ जगों से गलत नियूज आ रही है मैं उसका खंडन करने के लिए फिर से सामने आया हूँ शार्दा जी इस वक्त आई सिउ में है और अपनी स्थिती से लड़ रही है और कुछ न्यूज चैनल्स पर मैंने सुना कि कहा जा रहा है कि उनको वेंटिलेटर पे शिफ्ट कर दिया गया है और यह भी ऑथंटिकेट कर रहे हैं कि यह खबर उन्हें एम्स के डिरेक्टर न नहीं है वह अभी नुमल ऑक्सिजन पर हैं और स्थिती गंभीर जरूर है पर वेंटिलेटर पे शिफ्ट होना एक ऐसी चीज है जिसको सुनते ही आदे से जादा लोग खुद अपना जो है वहार मान लेते हैं इस चीज से कि अच्छा पर ऐसा नहीं है अभी ना उनको वें हैं आज मेरी उनसे मुलाकात होई है और वंदना जो उनकी डॉटर है उनकी मुलाकात होई है सिर्फ अभी हम अटेंडिन्स को ही अलाउड है उनसे मिलना उनको काफी सीरियस रेस्ट्रिक्शन्स में और आइसोलेशन में रखा गया है